Acute renal failure क्या होता है उसके बारे में हम बात करने वाले हैं। Acute renal failure जो होता है, जो कई दिनों या कई महीनों और कई सालों से जो होती है प्रोसेस चालू होती है, जो एकाएक बॉडी में पहले से प्रेजेंट होती है। इसमें कई बीमारी जुड़ती है, जैसे हार्ट फेलियर हो गया या किडनी फेलियर के साथ रह सकती है। Acute kidney failure के के कारण ठीक से पता लगाया जा सकता है। Acute renal failure totally ठीक हो सकती है। Acute renal failure acute renal failure तब होती है जब आपकी किडनी से ब्लड से क्या होता है, सडनली होती है, जो जो सॉल्ट fluid होता है और वेस्ट प्रोडक्ट होते हैं, जो मटेरियल बॉडी से निकलना, बाहर निकलना बंद हो जाते हैं। ये जो जो प्रोसेस होती है वो टोटली बंद हो जाती है। Acute kidney failure को AKI भी कहा जाता है। जो लोग पहले से किसी बीमारी से जूझ रहे होते हैं उन्हें acute kidney failure होना संभव होता है। Acute renal failure का ट्रीटमेंट कराया जा सकता है। यह मरीज के लिए बहुत ही डेंजर हो सकती है। Acute renal failure और क्रोनिक kidney failure का हम कैसे पता लगाएं कि ये acute renal failure है या क्रोनिक kidney failure है। यह दोनों अलग अलग होते हैं। क्रोनिक kidney disease वो होती है जो AKI से बिल्कुल अलग होती है। किडनी की प्रॉब्लम को बहुत गंभीर माना जाता है क्योंकि ये सब बीमारी जल्दी से अपने सिस्टम नहीं दिखाई देते हैं। इसको बहुत समय लगता है जब यह सिम्टम दिखाई देते हैं। किडनी का जो होता है सेवेंटी से एट्टी परसेंट ख़राब हो चुकी होती है, तब सीकेडी किडनी ख़राब होने की प्रक्रिया शुरू होती है, बहुत धीमी हो जाती है। इस condition में हमें पता चलता है कि हमें सीकेडी की प्रॉब्लम हुई है, क्रोनिक kidney disease हो गई है। Acute renal failure के कारण क्या है, किस कारण से ये क्या होता है acute renal failure होता है। कई तरह से acute renal failure के कारण हो सकते हैं, जिनमें से निम्न प्रकार के होते हैं। जैसे बॉडी में ऐसी कोई स्थिति होती है जिसके कारण ब्लड से की सप्लाई होती है जो बंद हो जाती है। ब्लड की सप्लाई होने के कारण जो किडनी में ब्लड नहीं पहुंच पाता है, जिसके कारण AKI हो सकता है। दूसरी प्रॉब्लम ये होती है, किडनी से यूरिन को ब्लैडर तक ले जाने वाली जो कैपिलरीज होती हैं वो क्या होती हैं, रुकावट आती है, ब्लॉकेज हो जाती हैं। उसके कारण हमें क्या होता है, जैसे हमारा वेस्ट मटेरियल है वो बाहर नहीं ले जा पाती हैं, उसके कारण हमें क्या होता है AKI की प्रॉब्लम हो सकती है। तीसरी बात क्या होता है, सडनली वाटर लॉस या डिहाइड्रेशन हो जाता है, उस condition में क्या होता है किडनी की प्रॉब्लम या AKI की प्रॉब्लम हो सकती है। किसी medicine, जो कोई medicine लेता है उसका क्या साइड इफेक्ट हो जाता है तो इसमें किडनी डैमेज होने की संभावना हो जाती है, तो उस condition में हमें AKI की प्रॉब्लम हो सकती है। या फिर बात करते हैं यूटीआई, यूरिनरी ट्रैक्ट ऑब्जर्वेशन या यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन। इस condition में हमें क्या होता है, जो बैक्टीरिया होता है हमारी किडनी तक पहुंच जाता है यूरिनरी से होते हुए, तो उस condition में हमें क्या है AKI की हो सकती है। यूरिन पास के दौरान क्या होता है, ब्लड आना। जब यूरिन पास करते हैं उस condition अगर हमारी बॉडी से ब्लड आता है यूरिन में, तो उस condition में क्या होता है हमारी किडनी को AKI की प्रॉब्लम हो सकती है। या हाई blood pressure के कारण भी हमें ये प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है।
Acute acute renal failure के symptoms क्या क्या दिखाई देते हैं, जिससे ये symptoms से पता लगाया जा सकता है कि हमें AKI की प्रॉब्लम है या सीकेडी की प्रॉब्लम हो सकती है। इस condition में क्या होता है, हाई blood pressure होता है, यूरिन की मात्रा में कमी आना होता है, ब्रीथिंग या थकावट होती है, जो हमारी बॉडी सिर हेडेक प्लस सिर में प्रॉब्लम होती है, भूख कम लगना, जी मचलाना या वॉमिटिंग होना इस condition में ये दिखाई देते हैं। पेशेंट की बॉडी से जो बेस्ट प्रोडक्ट होता है वाटर लेवल वो बाहर निकलना बंद हो जाता है, जिसमें head, leg and other body part में क्या होता है उसमें सूजन या स्वेलिंग होने लगती है। इससे भी हमें पता चलता है कि कुछ प्रॉब्लम हो रही है किसकी, या सी के डी आई ए के आई की। Acute renal failure का ट्रीटमेंट क्या कर सकती हैं? Acute renal failure के ट्रीटमेंट के लिए सबसे पहले आपको अपने लिए किडनी से के नेफ्रोलॉजिस्ट से मिलना चाहिए। नेफ्रोलॉजिस्ट से मिलने के बाद वो बताएंगे क्या करना चाहिए। Acute renal failure में क्या होता है, नेफ्रोलॉजिस्ट सबसे पहले आहार को जो अपन खाने को है उस पर बताता है। Nephrology acute renal failure का ट्रीटमेंट स्टार्ट कर, करने से पहले मरीज के आहार पर कुछ प्रतिबंध लगा सकते हैं, जैसे कि जो लिक्विड वो लिक्विड फूड होता है, जैसे तरल पदार्थ होते हैं जो ज़्यादा मात्रा में ना लेना चाहिए, जिसमें सोडियम, पोटेशियम या हाई प्रोटीन युक्त आहार पर बिल्कुल प्रतिबंध लगा लगा सकते हैं। दूसरी condition आती है डायलिसिस। सबसे पहले nephrology आपको बताएगा कि डायलिसिस लेना चाहिए। Acute renal failure में क्या होता है, <clears throat> kidney में बेस्ट प्रोडक्ट का जो होता है फिल्ट्रेशन की क्षमता बहुत खो जाती है, मतलब कम हो जाती है। उस condition में हम क्या होता है, ब्लड जो ब्लड को प्यूरिफाई करने के लिए हमें डायलिसिस की आवश्यकता होती है। इसमें कुछ प्रोडक्ट होता है बॉडी से हमारी बाहर निकलते हैं किसके, डायलिसिस के द्वारा, जिसमें यूरिया, क्रिएटिनिन और वन ब्लड यूरिया, ये क्या होते हैं हमारी पोटेशियम, सोडियम, पोटेशियम और शुगर जो बेस्ट प्रोडक्ट होते हैं जो हमारी बॉडी से क्या होता है फिल्टर करके डायलिसिस के द्वारा बाहर निकाल दिए जाते हैं, जिससे हमारी बॉडी पूरी तरह से मेंटेन हो जाती है। जिसमें acute renal failure के ट्रीटमेंट के लिए डायलिसिस सबसे अच्छी मानी जाती है और बहुत ही इससे फ़ायदा होता है। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करें और आगे की वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।